आकाश वजवर्गिये के बाद इस विधायक ने किया कीचर कांड वीडियो हुआ वाइरल कॉंग्रिस के विधायक नितेश राणे ने एक एंजीनियर के साथ मारपीट का मामला सामने आ रहा है दिरसल महराष्ट के पूर्व मुखि मंतरी नारायन राणे के बेटे और कॉंग्रिस विधायक नितेश राणे कटकवली के पास हाईवे का मुआयना कने गुरुआ सुभप पहुचे थे मुआयना करने के दुरा नितेश राने को जब हाईवे पर गड़े नजर आये तो वो भड़क गए उन्होंने इंजीनियर प्रकाश शेडकर को मौके पर बुला कर उनके साथ गाली गलोच की और सिर्फ इतना ही नहीं निदेश ने महा रखी कीचर से भरी बाल्टी को प्रकाश के उपर डलवा दिया इसके बाद जिस पुल पर वो खड़े थे उस पुल से इंजीनियर को बांधने की भी कोशिश की बता दे कि भाजबा के राश्च्री महा सचीव केलाश विजवरगी की बेटे वो विधाय काकाश विजवरगी ने भी नगनिगम के एक अधिकारी के साथ मारपीट की थी जिस वज़े से उन्हें काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ा था उनका वीडियो इतना जादा वाइरल हुआ कि पिये मोदी ने भी इस मामले पर अपनी प्रतिक रिया दे री थी इस मामले के सुनवाई भोपाल कोट ने खारिच कर दी थी जिसके बाद उन्हें काफी समय जेल में भी रहना पड़ा था इसी दुरान उनके जेल में होने से उनके कारिकरताओं ने पूरे इंदौश शहर में विरोध प्रदैशन किया दो कारिकरताओं ने अपनी जान देने की कोशिश भी की थी जिसके चलते ये मामला और भी बढ़ गया था चार दिन के बाद आकाश को जेल से रिहा कर दिया गया नगरनिकम अधिकारी को बल्ले से पीटने की आरोपी आकाश को जमानत मिल गए थी लेकिन कागजी प्रक्रिया पूरी नहीं होने की कारण वो बहार नहीं आसके थे वे सारी उपचा रिकता हैं पूरी करने के बाद आकाश विजेवर्गिये बहार आ गए गौरतलब है कि आकाश विजेवर्गिये को भुपाल की विशेश अदालत से जमानत मिली थी 26 जून को इंदोर नगर निकम की अधिकारी को बल्ले से पीटने की आरोपी आकाश विजेवर्गिये पर उसी दिन मुकदमा दर्ज हुआ था और उन्हें 14 दिनों की नियाई खिरासत में भेज दिया गया था इस मामले में जब आकाश की जमानत याचिका इंदोर कोट पहुची तो उनकी याचिका को खारिच कर दिया गया था तब इंदोर कोट ने कहा कि ये मामला विधायक से जुड़ा है इसलिए इसकी सुनबाई करना उनके शेतर अधिकार में नहीं है जेल से भाराने के बाद उनके समर्थकों ने उनका जोरदा स्वागत किया जब आकाश घर पहुची तो फूल माला से उनका स्वागत हुआ आरती उतारी गई और मिठाए खिला कर उनका स्वागत किया गया इतना ही नहीं पूरे रास्ते बैंड बाजे भी बचते रहे